बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen। आज मेरे किचन में बने mango trifle glasses। तो जी हाँ जनाब, ये बहुत ही मज़े की और इजी रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे। रेसिपी आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है। तो चलिए सबसे पहले इसके लिए कस्टर्ड तैयार करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ मैंने इसमें आधा लीटर दूध डाल दिया है पैन में। अब इसे हाई फ्लेम पे थोड़ा सा गर्म करेंगे। साथ ही मैं इसमें शामिल कर दूँगी फोर टेबल स्पून चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं जितनी आपको पसंद हो। अब इसे अच्छी तरह चम्मच चला के हाई फ्लेम पे इसको बॉयल आने तक का वेट करेंगे। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा सा बॉयल आ गया है दूध में। अब इसे मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें शामिल करूँगी दो टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर लिया है, चार टेबल स्पून के करीब, आधे कप के करीब दूध लिया है। इसको अच्छी तरह कस्टर्ड पाउडर में मिक्स कर लेंगे और चम्मच चलाते चलाते साथ साथ इसमें कस्टर्ड जो मिक्स करके रखा हो डालते जाएंगे ताकि अच्छे से हमारा कस्टर्ड तैयार हो जाए। ये देखिए माशाल्लाह सारा चला गया है और चम्मच लाजमी साथ चलाते रहेंगे ताकि गुठलियाँ ना बने इसमें। एक मिनट के लिए मज़ीद पकाया मैंने इसको। ये देखिए माशाल्लाह से कस्टर्ड हमारा तैयार हो गया। अब इसे चूल्हे से हटा के मैं एक साइड पे रख दूँगी ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। अब जेली तैयार कर लेते हैं। ऑरेंज कलर की मैंने जेली ली है एक कप पानी के साथ, इसको एक पैकेट में को डाल दिया है ताकि अच्छे से हमारी जेली तैयार हो जाए। हाई फ्लेम पे अच्छी तरह से पकाएंगे। एक मिनट में तकरीबन ये पक जाएगा माशाल्लाह से। देखिए हमारी जेली तैयार हो गई है। अब इसे चूल्हे से हटा के रूम टेम्परेचर पे आठ से दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से ठंडी हो जाए। अब आसानी के लिए मैंने पाइपिंग बैग में कस्टर्ड भर लिया है। अब गिलासों में शामिल किया है इसको थोड़ा थोड़ा सा। अब इसके ऊपर मैंने शामिल कर दिया केक। ये देखें केक चला गया। अब इसके ऊपर शामिल करूँगी मैं मैंगो थोड़ा बारीक बारीक से काट के रखे हुए ये शामिल कर देंगे। ये चले गए। अब इसी के ऊपर मैं शामिल कर दूँगी जो जेली बना के रखी हुई थी, कट करके ये शामिल कर देंगे। ये देखिए ये हो गया। अब इसके ऊपर मज़ीद कस्टर्ड डाल देंगे। अब डेकोरेट आप अपनी पसंद से कर सकते हैं। मैंने थोड़ा थोड़ा सा केक और केक के क्रम्स बचे हुए थे वो रख दिए, साथ में थोड़ी थोड़ी सी जेली लगा दी है। आप लोगों ने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद है दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे आपकी रेसिपी कैसे बनी। आप ये देखिए माशाल्लाह कितने मज़ेदार से mango trifle glasses हमारे तैयार हो गए हैं। अच्छी तरह चिल करके इन्हें सर्व करेंगे। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।